अस्सलाम वालेकुम welcome to CADworx. Last video में हमने autocad की सेटिंग्स के बारे में बात की थी कि autocad की जो बेसिक सेटिंग्स होती हैं जो आपको हर सूरत करनी पड़ती हैं, यूनिट सेटिंग होती है, इसका जो क्रोशिया सेटिंग होती है और इसकी डायमेंशंस की सेटिंग होती है, इस वीडियो इस चीज़ को हमने कवर किया था ला, हमारी लास्ट वीडियो में। आज की वीडियो में हम line tool और poly line पर डिस्कस करेंगे। इन दोनों टूल्स को हम डिस्कस करेंगे, इन दोनों इन दोनों कमांड्स को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले autocad में आती है line tool. line tool यहाँ पर आपको ऊपर मेनू बार में भी शो हो रही है, आप यहाँ से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप इसकी कमांड्स ही याद करें। वैसे तो अलग अलग टूल्स यहाँ पर भी मिल जाते हैं, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप इनकी कमांड्स को ही याद करें। line tool को सिलेक्ट करने के लिए इसकी शॉर्ट फॉर्म है एल। हम एल टाइप करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे या स्पेस की प्रेस करेंगे तो हमारी line tool सिलेक्ट हो जाएगी। autocad में एंटर और स्पेस की ये एक ही चीज़ काम करती है, चाहे आप एंटर प्रेस कर लें चाहे आप स्पेस प्रेस कर लें, इन दोनों ने एक ही काम करना है। उसके बाद किसी भी कमांड को ख़त्म करने के लिए स्केप आपने दबाना है, आपकी कमांड वो ख़त्म हो जाएगी। जैसे मैं यहाँ पर इसके एल tool प्रेस किया मैंने, आपको यहाँ पर नीचे नज़र आ रहा है हमारी ये वाली कमांड एक्टिव हो गई है, line tool हमारी कमांड एक्टिव हो गई है। अब अगर मैंने इस कमांड को ख़त्म करना है तो मैं स्केप प्रेस करूँगा तो ये कमांड ख़त्म हो जाएगी। तो आप ये बेसिक चीज़ें हैं कि याद कर लें, जो भी आपने कमांड लगानी है उसको टाइप करके स्पेस या एंटर प्रेस करेंगे और कमांड ख़त्म करने के लिए स्केप का बटन प्रेस करेंगे। तो शुरू करते हैं line tool से। एल टाइप करके मैं line tool सेलेक्ट करूँगा। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये line मेरी यहाँ पर draw हो रही है। जब जहाँ पर मैं दूसरा क्लिक करूँगा वहाँ पर ये पॉइंट्स बनते जाएंगे, उतनी उतनी हमारी लाइंस के सेक्शन बनते जाएंगे। ये आप इस तरह से देख सकते हैं। तो ये हमारी line tool है। अब अगेन इसको मैंने ख़त्म करना है, या तो मैं स्केप प्रेस करूँगा। यहाँ से नीचे जो उसको ऑप्शंस हैं, जो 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 आप मॉडिफिकेशंस line tool के साथ कर सकते हैं, वो नीचे यहाँ पर आपको कैपिटल लेटर्स में शो होते हैं, जो कमांड्स आप line tool पर अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे क्लोज का सी कैपिटल आ रहा है, मैं सी टाइप करके एंटर करूँगा तो ये क्लोज हो जाएगा। ये मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने सी टाइप किया है, एंटर करता हूँ तो ये उसने उस पॉइंट पर क्लोज़ कर लिया है जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। मतलब स्टार्टिंग पॉइंट पर उसको उसको क्लोज़ कर लिया, हमें अलग से इसको क्लोज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैं एक दफ़ा इसको डिलीट करता हूँ, दोबारा मैं line tool लेता हूँ। तो अब यहाँ पर नीचे आ रहा है अंडू का, अंडू का ऑप्शन आ रहा है। अब जितने सेक्शंस इसके बने हैं, जितनी लाइंस हमने, जितने हमने क्लिक की हैं, ये उन सबको अंडू करता जाएगा बारी बारी। यहाँ पर मैं आपको you type करके एंटर करता हूँ, इसने लास्ट पॉइंट उसको अंडू कर लिया। अगेन you type करके एंटर करते हैं, लास्ट पॉइंट अंडू कर लिया। इसी तरह से एंटर करते जाते हैं तो वो एक तरतीब वाइज, जिस तरह से तरतीब वाइज हमने सेक्शंस draw की हैं, लाइंस draw की हैं, वो उस तरतीब वाइज उन सारी लाइंस को अंडू करता जाएगा।
एंड दिस और एक चीज़ line tool मैं लेता हूँ। एल मैंने टाइप किया है। एल टाइप किया है। और ये आप देख रहे हैं कि line टेढ़ी है। अब इस तरह से तो हमें आइडिया नहीं होगा कि line किस पॉइंट पर आगे सीधी हो रही है। चाहे हम जितना मर्ज़ी इसको जूम करके देख लें, जिस मर्ज़ी एंगल से देख लें, हमें यहाँ से आइडिया नहीं हो सकता कि हमारी line किस पॉइंट पर सीधी है। तो इसको सीधा करने के लिए मैं एफ़ एट प्रेस करूँगा। एफ़ एट मैंने प्रेस किया है, line सीधी हो गई है। और यहाँ पर नीचे आपको लिखा नज़र आ रहा है ऑर्थो मोड ऑन हो गया इसका। जब line स्ट्रेट होगी मतलब इसका ऑर्थो मोड ऑन है। अब ये किसी भी तरह से टेढ़ी नहीं हो सकती line, चाहे मैं इसको इस तरफ ले जाऊँ, इस तरफ ले जाऊँ, इस तरफ ले जाऊँ, अब ये किसी भी पॉइंट से टेढ़ी नहीं होगी। अब ये line बिल्कुल स्ट्रेट draw हो रही है। तो ये था इसका ऑर्थो मोड line को स्ट्रेट करने के लिए। अगर दोबारा मैं एफ एट प्रेस करता हूँ, ऑर्थो मोड ऑफ हो गया है, यहाँ पर लिखा भी नज़र आ रहा है आपको। अब दोबारा से line टेढ़ी हो गई है, जिस एंगल पर मर्जी इसको draw कर सकते हैं। मैं इनको डिलीट करता हूँ। अब अगर आपने एक स्पेसिफिक मेजरमेंट पर line draw करनी है तो मैं यहाँ पर वो 10 फीट टाइप करूँगा। 10 फीट कैसे टाइप करने हैं? फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर एक line उसका स्टार्टिंग पॉइंट लिया हुआ है। अब यहाँ पर मैं इसकी मेजरमेंट दूंगा, मैं 10 फीट टाइप करूँगा तो ये उसने 10 फीट पर line लगा दी है, पूरे 10 फीट पर। ठीक है, अब 10 फीट का निशान कौन सा है, फीट का निशान कौन सा है और इंचेस का निशान कौन सा है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर ऑन स्क्रीन कीबोर्ड लेके आता हूँ। तो ये वाला जो हमारा निशान है ये 10 फीट का है। मैं एक दफ़ा नोटपैड ऑन करता हूँ। तो आपने यहाँ से देखना है, जो ये वाला निशान है, अगर मैं ये टाइप करूँगा, मैं इसका साइज़ बढ़ा लूँ जी। अब अगर ये वाला सिंबल जो है, ये एक सिंबल मैं टाइप करूँगा, ये फिट है, मतलब मैंने 10 फीट की line लगानी है, मैं 10 टाइप करूँगा फिट, ये 10 फीट की line है। उसके बाद अगर मैंने इंचेस लगानी है, ये मैं 6 मैंने टाइप की है, ये मैंने दो दफ़ा टाइप किया है सिंबल, ये इंचेस है, 10 फीट 6 इंचेस। तो ये आपने बात याद रखनी है कि फिट के लिए एक टाइप करना है और इंचेस के लिए दो टाइप करने हैं। ठीक है, मैं बंद करता हूँ, दोबारा मैं line draw करता हूँ। तो मैंने 10 फीट की line लगानी है, मैं 10 फीट टाइप करूँगा, ये 10 फीट की line लग गई है। ठीक है, अब अगर मैंने line लगानी है 10 इंचेस की, तो मैंने line यहाँ पर draw की है। अब अब अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी होंगी जिसमें मैंने आपको बेसिक सेटिंग का दिखाया था, हमने जो बाय डिफ़ॉल्ट इनकी सेटिंग की हुई है वो इंचज़ में की हुई है, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट इसमें इंचज़ सिलेक्टेड है। अब मैं यहाँ पर सिर्फ 10 टाइप कर दूंगा, इंचज़ का निशान नहीं मैं डालता क्योंकि वो बाय डिफ़ॉल्ट सेट है। मैं एंटर करता हूँ तो ये line 10 इंचज़ की ही लगी है। मुझे यहाँ पर इंचज़ का सिंबल टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, इंचज़ की line ही लगी है। यही अगर मैं line मैंने लगानी है 10 फीट 6 इंचज़ की मैंने line लगानी है तो मैंने 10 फीट और 6 टाइप की है, इंचज़ का निशान नहीं मैंने इसमें ऐड किया है, तो ये 10 फीट 6 इंचज़ की line लग गई है। इसको चेक करने के लिए 10 फीट 6 इंचज़ चेक इसको कैसे करना है ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको एक इसकी जो बेसिक कमांड है उसको ब्रीफ कर रहा हूँ। ये थी हमारी line tool. इसके बाद आ जाती है poly line. Line tool और line और poly line में क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंस है इनमें, वो मैं आपको बता दूं। अब जैसे मैं line draw करता हूँ, ये मैंने इतनी सारी लाइंस draw की हैं। अब मैं यहाँ पर poly line draw करता हूँ। Poly line की कमांड है पी एल। आप पी एल टाइप करेंगे poly line सेलेक्ट हो जाएगी। Poly line पर भी ऑर्थो मोड वही वाला रूल लागू होता है। आप एफ एट टाइप करेंगे तो आप इसको जैसे मर्जी टेढ़ी मेढ़ी लाइंस draw कर सकते हैं। तो ये poly line थी और ये इसको भी मैं, ताकि आपको किसी किस्म की कोई कंफ्यूजन रह, रह जाए। अब ये poly line है और ये line है, अब इनमें डिफरेंस क्या है? अपेरेंटली तो इनमें कोई डिफरेंस नहीं हमें नज़र आ रहा, लेकिन जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो फिर हमें डिफरेंस पता चलेगा कि इसमें क्या डिफरेंस है। अब ये line थी तो इसमें जितने सेक्शंस draw हुए हैं वो सारे सेक्शंस जितने जितने हमने क्लिक किए थे वो सब अलग अलग सिलेक्ट होंगे। जैसे यहाँ पर मैंने क्लिक किया था तो ये अलग सिलेक्ट होगा, यहाँ पर क्लिक किया था ये अलग सिलेक्ट होगा, मतलब सारे सेक्शंस अलग अलग सिलेक्ट होंगे। अब जो poly line मैंने draw की थी, यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये poly line एक कंटिन्यूस line होती है, इसमें सेक्शंस नहीं बनते, ये सारी की सारी मतलब एक ही चीज़ बनती है, एक ग्रुप में ये line draw होती है। यहाँ पर अलग अलग सेक्शंस बनते हैं। तो ये डिफरेंस है, बेसिक डिफरेंस है ये poly लाइंस और line tool में। सो poly line को मज़ीद डिस्कस करते हैं। पी एल टाइप करता हूँ। पहले मैंने आपको इसमें बेसिक डिफरेंस बता दिए, अब मैं poly line को मज़ीद डिस्कस करता हूँ। Poly line मैं सिलेक्ट करता हूँ, ये poly line है। अब नीचे आपको कुछ कमांड्स मज़ीद इसमें मॉडिफिकेशंस नज़र आ रही होंगी। आर्क, आर्क को हम तभी डिस्कस करेंगे जब हम आर्क tool को अलग से डिस्कस करेंगे। इस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, इसको हम poly line में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि आपको इस तरह समझ नहीं आनी।
पहले मैं आपको आर्क का एक पूरा कंसेप्ट क्लियर करवा दूंगा, उसके बाद आपको poly line में आर्क की समझ आ जाएगी, क्योंकि उसका बेसिक कंसेप्ट एक दफ़ा आपको समझ में आ गया फिर आप उसको किसी भी सिर्फ line tool में draw करना चाहते हैं वहाँ draw कर लें, poly line में draw करना चाहते हैं वहाँ draw कर लें। आर्क को फ़िलहाल हम स्किप करते हैं। उसके बाद आ जाती है हाफ width. हाफ width का क्या मतलब है, मैं एच टाइप करता हूँ तो ये मैं कह रहा है specify starting width, starting half width. मैं स्टार्टिंग हाफ width यहाँ पर दे देता हूँ दो इंच की, मैंने दो टाइप की है और दे दी है। अब ये कह रहा है specify ending ending half width. Ending half width मैं देता हूँ एट इंचज़ की, एंटर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसका स्टार्टिंग जो जो इसकी width है वो दो इंच है, एंडिंग width इसकी आठ इंच है। तो ये था हाफ width का जो एक लॉजिक है इसमें। दोबारा मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ। तो ये उसने उसी आठ इंच वाली width को कंटिन्यू किया है। अब अगर इस width को हमने एक डिलीट करना है, इसको दोबारा रीसेट करना है, तो यहाँ पर पी एल टाइप करूँगा और हाफ width पर मैं आऊँगा, एंटर, और यहाँ पर मैं ज़ीरो फिट ज़ीरो इंचज़ टाइप करूँगा और एंडिंग ज़ीरो फिट ज़ीरो इंचज़। तो हमारी poly line दोबारा उसी डिफ़ॉल्ट शेप में आ जाएगी। ठीक है जी, ये था इसकी width को सेटिंग करने के लिए, इसकी width को मॉडिफाई करने के लिए। दोबारा पी एल टाइप करते हैं। आप इसकी width एक जैसी भी रख सकते हैं। यहाँ पर आगे width का ऑप्शन है, मैं डब्ल्यू टाइप करता हूँ तो इसकी width हमने देनी है। width मैं दे देता हूँ चार इंचज़ की। अब ये चार इंचज़ है और एंडिंग width भी चार इंचज़। अब ये चार इंच की width में जो poly line हमारी draw हो रही है, तो ये थी poly line हमारी जी। अब ये जो आपको पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं, आप इन पॉइंट्स को, ये पिक पॉइंट्स इन्हें हम कहते हैं, आप यहाँ से इसको पकड़ कर सिंपली इसको स्ट्रेच कर सकते हैं। इन पॉइंट्स से पकड़ कर आप line tool को भी इसी तरह से आप स्ट्रेच कर सकते हैं, poly line को भी इन पॉइंट्स से आप स्ट्रेच कर सकते हैं, जितना मर्जी आप स्ट्रेच कर लें जी। उसके बाद दोबारा पी एल टाइप करता हूँ। उसके बाद इस poly line को भी आप एक स्पेसिफिक लेंथ पर draw कर सकते हैं। अब यहाँ पर नीचे लेंथ आ रहा है, मैं एल टाइप करूँगा, स्पेसिफाई लेंथ ऑफ line. अब यहाँ पर मुझे 12 फीट की line चाहिए, मैं 12 फीट टाइप करूँगा तो ये 12 फीट की line draw हो गई है, क्योंकि हमने लास्ट width इसकी दी हुई थी चार इंचज़ की, तो ये चार इंचज़ पर ही है। अगर मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ, मैंने दोबारा इसको नॉर्मल width पर लेके आना है, मैं इसकी width को सेट करूँगा ज़ीरो फीट ज़ीरो इंचज़ और ज़ीरो फीट ज़ीरो इंचज़, तो ये अपनी नॉर्मल अपनी नॉर्मल फॉर्म में आ जाएगी। अब अगर मैंने poly line एक स्पेसिफिक मेजरमेंट्स पर draw करनी है, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर poly line 12 फीट पर draw करनी है, तो मैं 12 फीट टाइप करूँगा, तो ये 12 फीट पर हमारी poly line draw हो गई है। इसको चेक करते हैं ये चूँकि इसको चेक करने के लिए हमें डी ए एल टाइप करना होगा, तो ये हमारी 12 फीट की line है, क्योंकि हमारी line टेढ़ी थी। इसको डायमेंशंस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जहां पर आपको मैं इसकी एक ब्रीफिंग दूंगा। अ, कोशिश करूंगा कि इस चीज़ को मैं अगली वीडियो में ही आपको कंफर्म करवा दूं, आपको जो इसमें कंफ्यूजन है वो दूर करवा दूं। टेढ़ी line के डायमेंशन कैसे लेनी है, स्ट्रेट line की डायमेंशन कैसे लेनी है, आर्क की डायमेंशन कैसे लेनी है, क्योंकि ये एक पूरी वीडियो बननी है इसके ऊपर, सिर्फ डायमेंशन के ऊपर। ये हम इसको line में, line वाली वीडियोस में डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि वीडियो की लेंथ लंबी हो जाएगी, तो इसको हम अपनी अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको line tool या poly line में किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन रह गई हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Till then stay tuned.